पूज्य संत श्री आशाराम जी बापू द्वारा प्रेरित महिला उत्थान मंडल द्वारा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के उपलक्ष्य में उदयपुर में विशाल संस्कृति रक्षा रैली निकाली गई। हजारों की संख्या में इकट्ठी हुई महिलाओं ने बापूजी की रिहाई की मांग की। यह रैली सनातन मंदिर शक्तिनगर से होती हुई टाउन हॉल बापू बाजार, जीनी रेत, धान मंडी से दिल्ली गेट होती हुई कलेक्ट्री पहुंची। रैली के अंत में पूज्य बापूजी की शीघ्र रिहाई हेतु माननीय राष्ट्रपति के नाम डिप्टी कमिश्नर प्रभा गौतम को ज्ञापन सौंपा। इस दौरान संचालक सुशीला बहन और महिला मंडल प्रवक्ता रिंकू ने कहा कि विश्व की चार प्राचीन संस्कृतियों में से केवल भारतीय संस्कृति ही अब तक जीवित रह पाई है और उसका मूल कारण है कि संस्कृति के आधार स्तंभ संत महापुरुष समय समय पर भारत भूमि पर अवतरित होते रहे हैं, लेकिन आज निर्दोष संस्कृति रक्षक संतों को अंधे कानूनों के तहत फंसाया जा रहा है। इस दौरान यात्रा में महापुरुषों के श्री विग्रहों से सुसज्जित वाहनों के साथ लगभग 500 साधक साधिकाएं उपस्थित रही।
दीदी, बापूजी को दो दो कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा दी, उसके बाद भी आज इतनी बहनें बापूजी के समर्थन में खड़ी हैं, क्या कहोगे इसके बारे में?
बापूजी के समर्थन में तो इतनी क्या करोड़ों महिलाएं खड़ी हुई हैं, चाहे दो कोर्ट क्या दस कोर्ट दे दे बापूजी के विरुद्ध में न्याय, क्योंकि हर एक का अपना अनुभव है, हर एक को मालूम है कि हमने बापू से क्या पाया है। और जब षड्यंत्र करके गुरुदेव के लिए आरोप लगाए गए हैं तो वहां न्याय की उम्मीद कहाँ है?
दीदी, बड़े बड़े अपराधियों को छोड़ दिया जाता है, लेकिन संत श्री आसाराम जी बापूजी को एक दिन तो छोड़ो, एक मिनट तक के लिए उन्हें राहत नहीं दी जा रही है।
अन्याय की पराकाष्ठा है ये, मानव अधिकारों का पूर्णतया हनन है ये, ठीक है ना। तो यहाँ पर इंसानियत नाम की चीज दिखने में नहीं आ रही है। और मुझे तो सच में ये समझ में नहीं आता कि हिंदुस्तानी प्रशासन और सरकार क्यों नहीं सुन रही है, क्योंकि बापू तो संस्कृति के लिए लड़ रहे हैं, बापू तो देश की रक्षा के लिए लड़ रहे हैं। देश सुरक्षित नहीं होगा, संस्कृति नहीं होगी तो आप और हमारा जीना कहाँ होएगा संभव। और अगर कोई सोचता है कि पड़ोस के घर में आग लगी है लगने दो, कोई बात नहीं, लपटें कल को हमें भी छूने वाली हैं।